सो टेक फैमिली, आज हम बात करेंगे गेमिंग प्लस अगर आपको वीडियो एडिटिंग के लिए लैपटॉप चाहिए या फिर अगर आपने लाइक थ्री software use करना है, कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है एंड आपको किन लैपटॉप की ओर जाना चाहिए वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। टॉप फाइव लैपटॉप बताऊंगा। तो अभी बात करते हैं नंबर फाइव की। लैपटॉप की बात करते हैं, लेकिन लैपटॉप की बात करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपका बजट सिक्सटीन थाउजेंड से बहुत कम है या फिर अगर आपका बजट फिफ्टी फाइव थाउजेंड से भी कम है तो भाई मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप Acer Aspire सेवन की ओर जा सकते हो। अगर मैं इस लैपटॉप की बात करूं, कभी कभी ये लैपटॉप आपको फिफ्टी टू थाउजेंड के प्राइस रेंज में अप्रॉक्स मिल जाता है, तो आपको चेकआउट करते रहना पड़ेगा। अमेजॉन पे फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच के साथ आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगी, Ryzen five double five double zero U processor देखने को मिल जाता है जो कि छः कोर का प्रोसेसर है। एट जी बी रैम है, thirty two G B RAM upgrade कर सकते हो, फाइव ट्वेल्व जी बी आपको एस एस डी देखने को मिलेगी, three point two N V M E S S D देखने को मिल जाती है जो कि डाटा वगैरह ट्रांसफर करने के लिए अच्छी होती है भाई। जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टीन आपको फोर जी बी ग्राफिक कार्ड मिलेगा, operating system window ten backlit keyboard के साथ मिल जाता है, ब्लूटूथ वर्जन की बात उनको फोर पॉइंट जीरो मिलेगा, वाईफाई सिक्स की सपोर्ट मिल जाती है, प्लस आपको टेन आवर्स का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा Acer Aspire सेवन में। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने बता दी है। अगर आपका बजट बहुत कम है, बजट कम में अगर आपको गेमिंग करनी है, वीडियो एडिटिंग करनी है, थ्री डी एनिमेशन करनी है, या फिर अगर आपको ग्राफिक डिजाइनिंग करनी है, प्रोग्रामिंग करनी है, कोडिंग करनी है, आप सभी कैटेगरीज के बंदों के लिए Acer Aspire सेवन बहुत अच्छा लैपटॉप होगा। तो आप चेकआउट कर लेना, बाइंग लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया। आगे बात करते हैं नंबर फोर की। नंबर फोर की बात करूं, नंबर फोर पे यार मैंने रखा है Msi की ओर से लैपटॉप। मैं बात करूं M S I G F sixty three की, अगर इस लैपटॉप की बात करूं तो सबसे पहले मैं अपनी हर एक वीडियो में कहता होता हूं यार अगर आप एक छोटे शहर से आते हो, छोटी सिटी से, विलेज से आ रहे हो, तो आप देख लेना कि आपके वहाँ सर्विस सेंटर इनका मिल रहा है या नहीं मिल रहा। अगर सर्विस सेंटर मिल रहा है तो आप इस लैपटॉप की ओर चले जाना, अगर नहीं मिलता तो भाई मत जाना, because अगर लैपटॉप में कोई दिक्कत हो जाती है तो फिर दिखाओगे कहाँ पर, ठीक है। फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच के साथ आपको डिस्प्ले मिलेगी, सिक्सटीन रिफ्रेश रेट के साथ, I five eleventh generation processor है, एट जी बी रैम मिल जाती है, sixty four G B RAM upgrade कर सकते हो। यहाँ पर प्लस पॉइंट आ जाता है, फाइव ट्वेल्व जी बी आपको एस एस डी मिलेगी, window eleven R T X series का ग्राफिक कार्ड मिलेगा thirteen fifteen four G B के साथ, पोर्ट्स की दिक्कत नहीं आएगी, वाईफाई सिक्स की सपोर्ट मिल जाती है, seven twenty P web camera and इस लैपटॉप में आपको गेमिंग मोड भी मिल जाता है। तो मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, अगर आप सिक्सटी थाउजेंड से थोड़ा सा अपर जा सकते हो तो आपको R T X thirteen fifteen graphic card मिल जाएगा, लेकिन अगर आपका बजट सिक्सटीन थाउजेंड से कम है तो आपको G T X sixteen fifteen graphic card मिलेगा। बाकी जो स्पेसिफिकेशन है वो सारे सेम देखने को मिल जाते हैं। तो दोनों की बाइंग लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ, अपने बजट के अकॉर्डिंग ले लेना जो लैपटॉप आपको सही लगता है। इनमें से बेस्ट कौन सा मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, अभी नहीं बताने वाला। अभी बात करते हैं नंबर टू की।
तो नंबर टू की बात करूं, नंबर टू पर यार मैंने रखा है HP विक्टस को। तो अगर इस लैपटॉप की बात करूं तो 2022 में ये लॉन्च हुआ है लैपटॉप एंड 16,000 के प्राइस रेंज में मिल जाता है। 16.1 इंच के साथ आपको फुल एच डी डिस्प्ले मिलेगी, 120 रिफ्रेश रेट के साथ, राइजन 5 मिलेगा 5600H के साथ, छः कोर का ये प्रोसेसर है, एट जी बी रैम है, thirty two G B RAM upgrade कर सकते हो, फाइव ट्वेल्व जी बी आपको एस एस डी भी मिलेगी, A M D Radeon R X double five double zero M इसमें आपको जी पी यू देखने को मिलेगा फोर जी बी के साथ। ऑपरेटिंग सिस्टम विंडो 11 2019 आपको एम एस ऑफिस मिलेगा, अलेक्सा बिल्ट इन वाईफाई 6 की सपोर्ट प्लस ब्लूटूथ वर्जन की बात करूँ 5.2 देखने को मिल जाता है एंड लार्ज ट्रैक पैड देखने को मिलेगा। मतलब पैसा वसूल है, स्पेसिफिकेशन बहुत ज़्यादा अच्छे हैं एंड इसके थर्मल वगैरह भी अच्छे हैं, गेमिंग भी करवा देगा, वीडियो एडिटिंग भी करवा देगा, एनिमेशन, प्रोग्रामिंग, कोडिंग स्टूडेंट्स के लिए हर एक कैटेगरीज के मतलब बंदों के लिए ये लैपटॉप बेस्ट होने वाला है। आगे बात कर लेते हैं नंबर वन की। तो नंबर वन की बात करूँ, नंबर वन पे यार मैंने रखा है lenovo की ओर से लैपटॉप। मैं बात कर रहा हूँ lenovo IdeaPad Gaming की। अगर इस लैपटॉप की बात करूँ आपको 15.6 इंच के साथ फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलेगी, 120 रिफ्रेश रेट के साथ, AMD Ryzen 5 मिलेगा 5600H के साथ, एट जी बी रैम है, सिक्सटीन जी बी रैम अपग्रेड कर सकते हो, फाइव ट्वेल्व जी बी आपको एस एस डी मिलेगी, जी टी एक्स 1615 आपको फोर जी बी ग्राफिक कार्ड मिलेगा, operating system window 11, backlit keyboard के साथ आता है, फाइव आवर्स का बैटरी बैकअप, रैपिड चार्जर के साथ मिलेगा, वाईफाई 5 की सपोर्ट, ऑल पोर्ट्स मिलेंगे, seven twenty P web camera plus इसको मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड देखने को मिल जाता है। मतलब इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी होने वाली है। एक चीज़ मैं आपको फिर से क्लियर कर देता हूँ, अगर आपका बजट साठ हज़ार से कम है तो आपको G T X sixteen fifteen graphic card मिलेगा, लेकिन अगर आप सिक्सटी टू थाउजेंड पे कर सकते हो तो आपको R X thirteen fifteen four G B graphic card भी देखने को मिल जाता है। जो और स्पेसिफिकेशन है वो सभी सेम देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो मैंने आपको लैपटॉप बता दिए। अभी कंक्लूजन की बात करते हैं कि लैपटॉप कौन सा लेना चाहिए। तो भाई मैं आपको रिकमेंड ये करूंगा कि आप HP विक्टस की ओर जा सकते हो, अगर आपको उसकी ओर नहीं जाना तो आप lenovo IdeaPad Gaming 3 की ओर जा सकते हो। ये दोनों लैपटॉप बहुत बिकते हैं साठ हज़ार के प्राइस रेंज में। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको सब कुछ बता दिया, कंक्लूजन भी बता दिया। आई होप कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो के साथ। So thank you.